Hello friends, welcome back to my channel teacher Gyan. दोस्तों, आज की इस वीडियो में अपने चर्चा करने वाले हैं एक ऐसी शीट के बारे में जिसमें आप जैसे ही छात्र संख्या और कुछ एक एंट्रियां आप जैसे ही एंटर करेंगे उस माह के जो बिल हैं आपके सामने तैयार हो जाएंगे और तैयार होकर प्रदर्शित होंगे। मैक्सिमम स्कूल्स में क्या होता है दोस्तों, आप स्वयं जानते हैं, आप भी एक अध्यापक हैं, कि आप खुद जो है बिल तैयार करते हैं या फिर आप खुद जो है बिल तैयार करके देते हैं अपने दुकानदार को, वह है उस शीट को ऐसे ऐसे टाइप करता है और उस पर सेल सिग्नेचर करके आपको वापस दे देता है। बट बिल आप ही को सेट करने होते हैं डिमांड के अनुसार। तो दोस्तों, ये जो शीट है आपके लिए काफ़ी कारगर होगी। यह सिर्फ और सिर्फ आपको बिल बनाने के लिए ही यहाँ दी गई है। मैक्सिमम यहाँ आपको तीन से चार मिनट का समय लगेगा, इससे ज़्यादा समय नहीं लगेगा एक महीने के जो है बिल बनाने के लिए। तो दोस्तों चलिए अपनी शीट पर आते हैं और स्टार्ट करते हैं शीट बनाना। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस शीट के बारे में कुछ चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ पर येलो फील्ड जो हैं वो आपके एंटर करने के लिए हैं, यहाँ आप डेटा एंटर करेंगे, यह सोर्स डेटा के लिए है। दोस्तों यहाँ पर मंथली जो दर है वो आप यहाँ एंटर कर देंगे। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के लिए कितनी कितनी है वो जो भी दर होगी उस महीने की आप यहाँ एंटर करेंगे। लाभान्वित छात्र संख्या आप यहाँ एंटर कर देंगे, जैसे मैं आपको एंटर करके यहाँ बता देता हूँ। जैसे मैं यहाँ टू थ्री फाइव सिक्स में एंटर कर देता हूँ वन टू फाइव के लिए, और उच्च प्राथमिक के लिए मैं यहाँ एंटर कर देता हूँ टू फाइव डबल जीरो। नहीं चलो मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मैं यहाँ इसको कर देता हूँ टू सेवन फाइव टू और एंटर कर देता हूँ। इसके बाद में यहाँ नीचे की तरफ आप देखते हैं वस्तु का नाम और जो दर है यहाँ दी गई है। मसाले के तौर पर जितने भी चीज़ें यहाँ अमूमन जो काम में आती हैं यहाँ सारी दी गई हैं और उनकी जो रेट यहाँ प्रदर्शित की गई हैं। इसके बाद में यहाँ जो लाभान्वित छात्र संख्या आपको प्रदर्शित की गई है उस माह में जो भी यहाँ वस्तु की दर रहेगी आप यहाँ इस कॉलम में एंटर कर देंगे। येलो जो आपको सेल्स यहाँ प्रदर्शित हो रही हैं, यहाँ पर दाल आप लाभान्वित छात्र संख्या एक से पाँच यहाँ पर एंटर करेंगे। सब्जी, फल और जो गेहूं की मात्रा है वह आपको किलोग्राम में एंटर करनी है। दोस्तों आप यहाँ ध्यान रखेंगे गेहूं की मात्रा किलोग्राम में एंटर करनी है, अदरवाइज आपकी सीट माइनस में चली जाएगी। यहाँ पर आप दाल के लिए लाभान्वित छात्र संख्या एंटर कर देंगे, जैसे मैं यहाँ double one two five enter कर देता हूँ। सब्जी के लिए मैं यहाँ एंटर कर देता हूँ वन टू सिक्स नाइन। इसके बाद में फल के लिए मैं यहाँ एंटर कर देता हूँ थ्री जीरो थ्री और गेहूँ मैं यहाँ कंज्यूम जो है उस माह का मैं लिख देता हूँ वन फाइव टू के जी। इसके बाद में उच्च प्राथमिक में भी मैं यहाँ कुछ एंट्रियाँ कर देता हूँ वन थ्री फोर टू, सब्जी के लिए यहाँ पर वन फाइव वन जीरो, फल के लिए थ्री नाइन जीरो और यहाँ पर गेहूं के लिए मैं एंटर कर देता हूँ टू सिक्स एट। ये कंज्यूम यहाँ गेहूं है। दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ एंटर किया है सारे फील्ड जो हैं यहाँ फिल हो चुके हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो जितनी जितनी मात्रा यहाँ मात्रा और राशि जो इस माह में यूज की गई है यहाँ प्रदर्शित होगी।
यहाँ पर आप ईंधन की यदि राशि देखें तो टू नाइन फोर थ्री यहाँ आपको प्रदर्शित हो रही है, जबकि इस माह का कुल व्यय जो है वह था टू नाइन ज़ीरो टू ज़ीरो। यानी कि दोस्तों यहाँ इसका जो टेन परसेंट यदि अपने देखें ईंधन के लिए तो यहाँ दो हज़ार नौ सौ दो रुपये यहाँ रहता है, जबकि आप यहाँ ईंधन में यहाँ देखते हैं तो आप देख सकते हैं दो हज़ार नौ सौ तैंतालीस रुपये, यानी लगभग दस परसेंट जो है यहाँ आपकी ईंधन की राशि आई है। इसके बाद में आप पिसाई देख सकते हैं आठ सौ चालीस रुपये आपकी यहाँ पिसाई लगी है। फल आप देख सकते हैं यहाँ पर, सब्जी आप सारी रेट यहाँ देख सकते हैं। सीट में आपने जो एंट्रियाँ करनी थी आप कर चुके हैं। इसके बाद में आप आ जाएंगे यहाँ बिल्स पर। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ बिल्स पर आते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके चार बिल जो हैं तैयार हो चुके हैं। फर्स्ट यहाँ आपका जो बिल है वो आप, मैं यहाँ थोड़ा सा यहाँ जूम कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से यहाँ देख सकें। फर्स्ट बिल जो दोस्तों आपका यहाँ पर है वो आप देख सकते हैं यहाँ सुरेश कुमार पूर्णिमा जी आपको प्रदर्शित हो रहा है। इसके बाद में यहाँ जो भी मात्राएं हैं यहाँ प्रदर्शित हो रही हैं, टोटल आपको प्रदर्शित हो रहा है नीचे सेवन एट सेवन नाइन। इसके बाद में सेकंड बिल भी यहाँ प्रदर्शित हो रहा है जो तेल और दाल का है, आठ हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये मात्र। इसके बाद में जो तीसरा बिल आपके प्रदर्शित हो रहा है वह रहा है, वह हो रहा है यहाँ पर हरी सब्जियाँ और फल के लिए, आप इस इसको भी देख सकते हैं। और चौथा जो बिल यहाँ प्रदर्शित हो रहा है वह हो रहा है यहाँ पर आटा, जो गेहूं पिसाई है, गेहूं पिसाई के लिए। यहाँ दोस्तों चार बिल आपके लिए प्रदर्शित हो चुके हैं। इसके बाद में एक राशि ऐसी है जो यहाँ प्रदर्शित नहीं हो रही है, वो राशि मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद में आप यहाँ आ जाएंगे कुकिंग कन्वर्जन पर। तो आपका जो सारे जो बिल हैं, इन बिलों का जो योग हुआ था उसके अंदर आपका जो ड्यू अमाउंट है वह रहता है यहाँ टू नाइन फोर थ्री। दोस्तों इतने रुपये आपको जो है यहाँ ईंधन के रूप में खर्च करने हैं, यानी टेन परसेंट जो है ईंधन के रूप में रहता है। तो इसके अंदर आपके जो भी सिलेंडर यहाँ भरे जा चुके हैं गैस के लिए वो आप एंटर कर देंगे। यदि वो नहीं है तो आप लकड़ी का बिल यदि लगाते हैं तो वो यहाँ वो बिल लगा देंगे। दोस्तों इसके बाद में चीज़ आती है कि ये जो फर्म है इसका नाम आप कैसे लिखें। दोस्तों फर्म का जो नाम है वो यहाँ पर फुली एडिटेबल है। आप यहाँ पर जो भी फर्म का नाम है आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ जय माँ सुंधा, आप यहाँ लिख सकते हैं। दोस्तों ये जो ऊपर की जो रो है यहाँ फुली एडिटेबल है, डेट आप डेट भी चेंज कर सकते हैं। श्री यहाँ पर आप विद्यालय का नाम एंटर कर देंगे और नीचे इसके बाद में आप यहाँ पर जो नाम प्रदर्शित हो रहा है इस पर आप ऊपर जो भी फर्म का नाम लिखते हैं वही आप यहाँ भी चेंज कर देंगे नीचे मैनुअली। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप इनको चेंज कर सकते हैं और आप इनका प्रिंट आउट ले लेंगे। इनका पेज पहले से सेटअप है, ए फोर साइज पेज पर आपको यहाँ प्रिंट लेना है। पहले दो बिल एक पेज पर, पर आएंगे, दूसरे जो बिल हैं दो वह एक पेज पर यहाँ प्रदर्शित होते हैं। गैस जो है ईंधन का जो बिल है इसके अंदर शामिल नहीं किया गया है कुकिंग कन्वर्जन से, जैसे मैं आपको वीडियो में पहले बता चुका हूँ। आप यहाँ से इसके दो जो भी सिलेंडर रिफिलिंग के बिल रहते हैं या फिर लकड़ी के बिल रहते हैं आप मैनुअली ऐड करेंगे। तो दोस्तों ये थी अपनी आज की शीट। यदि दोस्तों शीट अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक ये शीट पहुंच सके और सभी इसका लाभ उठा सकें। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।